नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार से शुरू। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार से शुरू हो रहा है। इस सत्र में स्थानीय समेत कई मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। मानसून सत्र सुचारू रूप से चले, इसको लेकर गुरुवार को सर्वदलीय बैठक हुई। बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा भी हुई। वहीं सत्ता पक्ष के विधायकों और पार्टी नेताओं के साथ विचार विमर्श भी किया गया। बता दें, विपक्ष भी राज्य सरकार को घेरने की रणनीति तैयार की है। विपक्ष राज्य में विधि व्यवस्था समेत स्थानीय बेरोजगारों को रोजगार व अन्य मुद्दों पर राज्य सरकार को घेरेगी। दूसरी ओर राज्य सरकार भी विपक्ष के सवालों के जवाब को देने को तैयार है। बता दें, मानसून सत्र में स्थानीय को प्राथमिकी के आधार पर रोजगार मिले, इसको लेकर बिल लाने की संभावना है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि कुछ ही घंटे में झारखंड की राजधानी रांची समेत कई अन्य जिलों में बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार 3 सितंबर को झारखंड में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। आकाश में आंशिक बादल छाए रहेंगे, वहीं मेघ गर्जन के साथ बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। बता दें, राज्य में अगले चार से पाँच दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में बड़े बदलाव की कोई संभावना नहीं है। jharkhand sarkar हर साल 50 खिलाड़ियों को देगी नौकरी। jharkhand sarkar का लक्ष्य हर वर्ष 50 खिलाड़ियों को नौकरी देना है। वहीं दूसरी ओर jharkhand sarkar खेल नीति बना रही है, जिसे जल्द लागू किया जाएगा। हर प्रखंड में खेल स्टेडियम बनाने पर भी विचार किया जा रहा है। उक्त बातें झारखंड सरकार के खेल मंत्री हफीजुल हसन अंसारी ने जमशेदपुर में कही। बता दें, वह जमशेदपुर में चल रहे भारतीय फुटबॉल टीम के राष्ट्रीय कैंप का जायजा लेने पहुंचे थे। इसी क्रम में प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि झारखंड में खिलाड़ियों को सीधी नियुक्ति के तहत नौकरी दी गई है। बासुकीनाथ मंदिर खुलवाने के लिए धरना प्रदर्शन। देवघर के बाबा मंदिर को खुलवाने मामले को लेकर गोलबंद हुए पंडा धर्मरक्षिणी सभा के बाद अब दुमका जिला अंतर्गत बासुकीनाथ मंदिर खुलवाने की मांग को लेकर यहां के पंडा, पुरोहित और दुकानदार आर पार के मूड में हैं। बता दें, मंदिर नहीं खुला तो सरकार के विरोध में धरना प्रदर्शन करने का मन बना रही है। कोरोना संक्रमण के कारण मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए पूरी तरह से बंद है। इस कारण मंदिर पर आश्रित रहने वाले दुकानदार, पुरोहित, माली और भंडारी भूखमारी के कगार पर पहुंच गए हैं। झारखंड में पंचायत चुनाव टालने पर High court ने सरकार से मांगा जवाब। झारखंड High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में राज्य में पंचायत चुनाव कराने की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, अदालत ने सरकार से पूछा है कि राज्य में पंचायत चुनाव क्यों नहीं कराया जा रहा है। जिन जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त हो गया है, उनके कार्यकाल का या अवधि का विस्तार किस कानून के तहत किया जा रहा है। अगले सप्ताह तक सरकार को इस पर विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया गया है।
सरकारी स्कूलों में 25 प्रतिशत पाठ्यक्रम की कटौती। झारखंड के छात्र छात्राओं के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, हेमंत सोरेन सरकार ने छात्र हित में बड़ा फैसला लिया है। राज्य सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से कक्षा पहली से बारहवीं तक के छात्रों के लिए संशोधित पाठ्यक्रम जारी कर दिया गया है। अब तक की मिली जानकारी के अनुसार सरकारी स्कूलों के कक्षा पहली से बारहवीं तक के पाठ्यक्रम में 25 प्रतिशत सिलेबस में की गई कटौती की गई है। बता दें, पचहत्तर प्रतिशत पाठ्यक्रम से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। बता दें, संशोधित सिलेबस ई विद्यावाहिनी पोर्टल तथा झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। इसे सभी स्कूलों में भी भेज दिया जाएगा, जहां नोटिस बोर्ड पर इसे चिपकाया जाएगा ताकि बच्चे उसे देखकर नोट कर सके। J tet पास अभ्यर्थियों ने घेरा शिक्षा मंत्री का आवास। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण विद्यार्थी शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास का घेराव कर रहे हैं। ये प्राथमिक स्कूलों में होने वाले शिक्षक नियुक्ति में एक और परीक्षा लेने का विरोध कर रहे हैं। साथ ही शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की पूर्व की तरह जिला स्तर पर काउंसलिंग कर अकादमिक अंकों तथा शिक्षक पात्रता परीक्षा के अंकों के आधार पर मेधा सूची के आधार पर नियुक्ति की मांग कर रहे हैं। बता दें, राज्य सरकार प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन कर रही है। इसमें शिक्षक नियुक्ति के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होने के बाद एक और लिखित परीक्षा लेने का प्रावधान किया जा रहा है। झारखंड में चालीस हजार तक का मोबाइल खरीद सकेंगे अधिकारी मंत्री। राज्य सरकार ने आईएएस, आईपीएस अधिकारियों से लेकर मंत्रियों तक को मोबाइल उपलब्ध कराने के लिए न्यूनतम निर्धारित दर के संशोधन से संबंधित संकल्प जारी कर दिया है। इसके अनुसार अब अधिकारियों और मंत्रियों के लिए बीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये तक के सेट खरीदे जा सकेंगे, जबकि पूर्व में इसके लिए पाँच हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये तक की ही अनुमति थी। बता दें, वित्त विभाग ने लगभग नौ वर्षों के बाद अपने निर्णय को संशोधित किया है। रूपा तिर्की मौत मामला में सीबीआई जांच। साहिबगंज की थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत की सीबीआई जांच होगी। बता दें, झारखंड High court ने बुधवार को सीबीआई जांच का आदेश दिया। जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने सीबीआई को अविलंब केस लेकर जांच करने का निर्देश दिया है। बता दें, रूपा तिर्की के पिता देवानंद उरांव ने High court में याचिका दायर कर रूपा तिर्की की हत्या की आशंका जताते हुए सीबीआई जांच करने का आग्रह किया था। झारखंड में 28 नए केस मिले हैं, जो रांची से 13, पूर्वी सिंहभूम से 2, बोकारो से 2, धनबाद से 1, पश्चिमी सिंहभूम से 2, चतरा से 1, जामताड़ा से 6, साहिबगंज से 1 मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 143 है। भारत में पैंतालीस हज़ार छः सौ चौबीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ इकतीस है।
जेपीएससी पीटी परीक्षा की तैयारी तेज। जेपीएससी की उन्नीस सितंबर को होने वाली पीटी परीक्षा के सफल आयोजन को लेकर गुरुवार को बोकारो उपायुक्त कुलदीप चौधरी ने सभी केंद्र अधीक्षकों व पदाधिकारियों के साथ समाहरणालय में बैठक की। इस दौरान उन्होंने बताया कि बोकारो जिले में कुल उनासी परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे, जिसमें करीब छत्तीस हजार परीक्षार्थी शामिल होंगे। आपको बता दें कि दो सौ बावन पदों पर नियुक्ति के लिए आयोग के पास पाँच लाख आवेदन आए थे। स्क्रूटनी के बाद लगभग तीन लाख उनहत्तर हजार आवेदन योग्य पाए गए। परीक्षा के दौरान परीक्षार्थी को कोरोना गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य होगा। झारखंड में संगठित अपराध को रोकने के लिए बना एक्शन प्लान। राज्य में संगठित अपराध पर नियंत्रण के लिए सीआईडी एडीजी प्रशांत सिंह ने एक्शन प्लान तैयार किया है। एडीजी के निर्देश पर बुधवार को सीआईडी एसपी कार्तिक एस ने सीआईडी मुख्यालय में राज्य के सभी डीसीबी प्रभारी और सीआईडी एडीपी सहित अन्य अफसरों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। बैठक में बताया गया कि पुलिस मैनुअल के तहत सभी थाना क्षेत्र में अपराध से संबंधित शैली की जानकारी डीसीबी शाखा में होगी। इसे तैयार करते समय अपराधियों की सूची भी तैयार हो, इसके लिए 20 दिन का समय दिया गया है। देश की पहली महिला खनन इंजीनियर आकांक्षा कुमारी। कोल इंडिया के इतिहास में पहली बार किसी महिला अधिकारी की पोस्टिंग भूमिगत खदान में की गई है। बता दें, हजारीबाग निवासी महिला खनन अधिकारी आकांक्षा की पोस्टिंग सीसीएल ने एनके एरिया के चूरी माइंस में की है। बता दें, बड़का गांव की रहने वाली आकांक्षा ने मंगलवार को नॉर्थ कर्णपुरा की चूरी भूमिगत खदान में योगदान दे दिया है। आकांक्षा पूरे कोल इंडिया की दूसरी और भूमिगत खदान में योगदान देने वाली पहले महिला माइनिंग इंजीनियर है। टाटा स्टील के कर्मचारी पुत्र पुत्रियों को नब्बे प्रतिशत तक स्कॉलरशिप। मणिपाल यूनिवर्सिटी से मेडिकल इंजीनियरिंग समेत अन्य उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले टाटा स्टील और टाटा स्टील ग्रुप की कंपनी के कर्मचारियों के पुत्र पुत्रियों के लिए नए स्कॉलरशिप की घोषणा हुई है। बता दें, इस घोषणा के तहत टाटा स्टील ग्रुप के कर्मचारी पुत्र पुत्रियों को नब्बे फीसदी तक स्कॉलरशिप मिलेगी। इस संबंध में टाटा स्टील कॉरपोरेशन सर्विसेज के बीपी के हस्ताक्षर से सर्कुलर जारी किया गया है। झारखंड High court की सख्ती के बाद उत्पाद आयुक्त ने शराब कारोबारियों के लिए जारी किया आदेश। राज्य में शराब की थोक बिक्री नियमावली पर High court का अंतिम निर्णय ही प्रभावी होगा। राज्य के आयुक्त उत्पाद अमित कुमार ने गुरुवार को इससे संबंधित आदेश शराब के सभी थोक लाइसेंसी दुकानदारों को जारी कर दिया है। इसके लिए उन्होंने झारखंड खुदरा शराब विक्रेता संघ बनाम झारखंड राज्य व अन्य से संबंधित वाद में 27 अगस्त 2021 को सुनवाई के दौरान दिए गए High court के निर्देश का हवाला भी दिया है।
High court ने राज्य के सरकारी अस्पतालों में दी जा रही सुविधाओं का ब्यौरा मांगा। झारखंड High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में जमशेदपुर के एमजीएम आग से जली महिला की इलाज के अभाव में हुई मौत मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने ऑनलाइन पेश हुए स्वास्थ्य सचिव से राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों की वर्तमान स्थिति की रिपोर्ट मांगी है। अदालत ने स्वास्थ्य सचिव से पूछा है कि राज्य के सरकारी अस्पतालों को कितना अनुदान मिलता है, इन अस्पतालों में क्या-क्या सुविधाएँ हैं, अस्पतालों में कितने चिकित्सक हैं और कितने पद रिक्त हैं। भूख से मौत मामले में High court की कड़ी टिप्पणी। झारखंड High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में राज्य में भूख से कथित मौत के मामले की सुनवाई हुई। अदालत ने कड़ी टिप्पणी करते हुए कहा कि राज्य के सुदूरवर्ती इलाके में अभी भी लोग आदिम युग में जी रहे हैं। राशन लेने के लिए उन्हें आठ किलोमीटर दूर जाना पड़ रहा है। गाँव में स्वास्थ्य की सुविधा भी उपलब्ध नहीं है। पीने का शुद्ध पानी भी नहीं मिल रहा है। सरकार की योजनाएँ कागज तक ही सीमित है। जंगलों में रहने वाले इन लोगों की जमीन से ही सरकार खनिज निकाल रही है और ये लोग आज भी पत्ते और वन का कंदमूल फल खाकर जीवन यापन कर रहे हैं। झारखंड की अर्थव्यवस्था में तेजी। झारखंड की अर्थव्यवस्था कोरोना महामारी की मार से तेजी से उबर रही है। जीएसटी व वैट से हासिल होने वाले राजस्व में इजाफा इसकी पुष्टि कर रहा है। बता दें, इस वित्तीय वर्ष तकरीबन हर माह वाणिज्य कर विभाग के राजस्व में वृद्धि हो रही है। अगस्त माह का आंकड़ा खास उत्साहित करने वाला है। इस माह वैट व जीएसटी के मद में राज्य सरकार के खजाने में चौदह सौ सतहत्तर करोड़ रुपए आए हैं, जो कि पिछले वर्ष की समान अवधि में हासिल एक हज़ार सात करोड़ से छियालीस प्रतिशत की वृद्धि को दर्शा रहा है। चतरा में आर्मी जवान की पिटाई मामले ने पकड़ा तूल। आर्मी जवान पवन कुमार यादव की पिटाई का मामला तूल पकड़ गया है। बता दें, विभिन्न राजनीतिक एवं सामाजिक संगठन घटना की निंदा करते हुए दोषी पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। हालाँकि घटना की जांच के बाद पुलिस कप्तान राकेश रंजन ने पाँच पुलिसकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की है। रांची में जुटेंगे देश भर के प्लास्टिक सर्जन। राजधानी रांची में जल्द ही देश भर के बड़े प्लास्टिक सर्जन जुटेंगे और प्लास्टिक सर्जन की नवीनतम तकनीक के बारे में यहां के सर्जनों को जानकारी देंगे। इस जानकारी के बाद आने वाले समय में रांची में भी प्लास्टिक सर्जरी को एक नया आयाम मिल सकेगा और लोगों को प्लास्टिक सर्जरी के लिए बाहर जाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। बता दें, इन सभी चीज़ों को देखते हुए झारखंड प्लास्टिक सर्जन एसोसिएशन दो और तीन अक्टूबर को अधिवेशन आयोजित करेंगे।
ओबीसी आरक्षण मंच ने राज्यपाल से की चर्चा। झारखंड ओबीसी आरक्षण मंच का पाँच सदस्यीय शिष्टमंडल गुरुवार को राज्यपाल रमेश बैस से मिला। शिष्टमंडल का नेतृत्व संगठन के केंद्रीय अध्यक्ष कैलाश यादव ने किया। राज्यपाल से मिलकर उन्होंने झारखंड में ओबीसी, एससी एवं अल्पसंख्यकों की वर्तमान स्थिति से अवगत कराया। कहा कि संवैधानिक व्यवस्था के तहत राज्य के ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत एवं एससी को पंद्रह प्रतिशत आरक्षण दिया जाए ताकि उनका सर्वांगीण विकास हो सके। धन्यवाद।